साल उन्नीस सौ तिरासी में मंगल पांडे नाम से एक फिल्म आई थी जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा जी ने मुख्य भूमिका निभाई थी। परवीन बाबी शत्रु जी के अपोजिट थी उस फिल्म में। लेकिन उस फिल्म का स्वतंत्रता सेनानी वीर शहीद मंगल पांडे से कोई लेना देना नहीं था। मगर ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये फिल्म तो शहीद मंगल पांडे जी के जीवन पर ही आधारित थी। आमिर खान इस फिल्म में मंगल पांडे बने थे। तस्वीर में जो विदेशी कलाकार आपको दिख रहा है उनका नाम है टॉबी स्टीफंस। आमिर खान की मंगल पांडे में इन्होंने कैप्टन विलियम गॉर्डन का किरदार निभाया था। कहा जाता है कि ये यही रोल पहले हॉलीवुड एक्टर ह्यूज जैकमैन को ऑफर किया गया था, लेकिन उन्होंने इस फिल्म में काम करने से इनकार कर दिया था। आज आमिर खान की मंगल पांडे फिल्म को रिलीज हुए 19 साल हो गए। 12 अगस्त 2005 के दिन ये फिल्म रिलीज हुई थी। इसे केतन मेहता ने डायरेक्ट किया था। संगीत दिया था ए आर रहमान ने। गीत लिखे थे जावेद अख्तर ने। आमिर खान को इस फिल्म के लिए इक्यावनवें फिल्मफेयर अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर का नॉमिनेशन मिला था। उस साल फिल्म ब्लैक के लिए अमिताभ बच्चन को वो अवार्ड दिया गया था। अमिताभ बच्चन सरकार के लिए भी उसी साल इसी अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुए थे और उनके पुत्र अभिषेक बच्चन भी फिल्म बंटी और बबली के लिए इसी अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुए थे। फिल्म परिणीता के लिए इसी साल इसी अवार्ड के लिए सैफ अली खान को भी नॉमिनेट किया गया था। मंगल पांडे का मुहूर्त क्लैप किंग चार्ल्स तीन ने दिया था। उस वक्त वो किंग नहीं थे, तब वो प्रिंस चार्ल्स ही थे। आमिर खान ने इस फिल्म के लिए अपनी मूंछें और बाल बढ़ाए थे, क्योंकि आमिर खान किसी तरह की विग नहीं पहनना चाहते थे और वो चाहते थे कि मंगल पांडे के किरदार में वो एकदम रियलिस्टिक लगे। आमिर के बाल बढ़ाने के फैसले से इस फिल्म की शूटिंग कुछ महीने देरी से शुरू हुई थी। इस फिल्म के लिए आमिर खान ने कोई और फिल्म साइन नहीं की थी, क्योंकि आमिर को इस फिल्म के लिए अपनी मूंछें और अपने बाल बढ़ाने थे। अगर वो कोई और फिल्म साइन भी कर लेते तो उसकी शूटिंग नहीं कर पाते। केतन मेहता ने ये फिल्म शाहरुख खान को भी ऑफर की थी, लेकिन शाहरुख ने इनकार कर दिया था।
एक्ट्रेस अमीषा पटेल ने इस फिल्म में ज्वाला नाम का एक किरदार निभाया था। अमीषा पटेल को आमिर खान की सिफारिश पर इस फिल्म में लिया गया था। दरअसल आमिर खान ने अमीषा पटेल को बीबीसी के एक game show question time इंडिया में देखा था। आमिर खान को अमीषा पटेल का आईक्यू लेवल बहुत पसंद आया और उन्होंने डायरेक्टर केतन मेहता से अमीषा को ज्वाला के रोल के लिए कास्ट करने को कहा, जिसे आखिरकार केतन मेहता ने मान लिया। जबकि पहले इसी रोल के लिए ऐश्वर्या राय को कास्ट किया गया था, लेकिन ऐश्वर्या ने ये रोल किन्हीं वजहों से छोड़ दिया था। केतन मेहता काफी वक्त पहले से ये फिल्म बनाना चाहते थे। पहली दफा 1988 में अमिताभ बच्चन को वो मंगल पांडे के किरदार में लेकर इस फिल्म को बनाना चाहते थे, लेकिन तब ये फिल्म नहीं बन सकी। फिर उन्नीस सौ पंचानवे में संजय दत्त को लेकर उन्होंने उस कहानी पर काम शुरू करने की कोशिश की। तब फिल्म का नाम रखा गया था किस्सा कारतूस का, मगर संजय दत्त के जेल चले जाने की वजह से उस वक्त इस फिल्म पर काम नहीं हो सका। फाइनली आमिर खान के साथ ये फिल्म बनी। इस फिल्म के साथ काफ़ी कंट्रोवर्सी भी हुई थी। उस वक्त बीजेपी विपक्ष में थी और बीजेपी ने इस फिल्म को बैन करने की मांग की थी। बीजेपी के मुताबिक इस फिल्म में शहीद मंगल पांडे के किरदार को गलत रोशनी में दिखाया गया है। मंगल पांडे को एक वेश्या के घर जाते दिखाने जाने पर कड़ा ऐतराज बीजेपी की तरफ से जताया गया था। उस वक्त समाजवादी पार्टी के राज्यसभा सांसद उदय प्रताप सिंह ने भी इस फिल्म को प्रतिबंधित करने की मांग की थी। यूपी के बलिया जिले में तो इस फिल्म के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे कुछ प्रदर्शनकारियों ने एक कैसेट और सीडी की दुकान में तोड़फोड़ तक कर दी थी। शहीद मंगल पांडे बलिया के ही रहने वाले थे। एक्ट्रेस किरण खेर ने इस फिल्म में नूर बीबी का किरदार निभाया था, मगर जब पहली दफा ये स्क्रिप्ट सुनाई गई थी तो उन्होंने इस रोल को निभाने से मना कर दिया था। ऐसे में एक्ट्रेस माया कृष्ण राव को इस रोल के लिए साइन किया गया। उनके साथ कुछ सीन्स भी शूट किए गए, लेकिन डायरेक्टर केतन मेहता और आमिर खान दोनों ही उन सीन्स से संतुष्ट नहीं थे, इसलिए उन्होंने एक बार और किरण खेर से ये रोल निभाने की रिक्वेस्ट की। किरण खेर मान गई और माया कृष्ण राव को हटाकर किरण खेर के साथ सभी सीन्स शूट किए गए। तो ये किस्सा आपको कैसा लगा दोस्तों, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। और हाँ, इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना old era को आपके लिए ऐसे और भी किस्से लाते रहने के लिए प्रेरित करता है।